जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है, आपका आभार है। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले, चैनल से जुड़ जाएं ताकि आपको हमेशा सही और सटीक जानकारी मिलती रहे। आपके मन में ये ख्याल आता है कि अब सब कुछ खत्म सा हो गया है, मन में ये चीज़ें चलती है कि अब क्या होगा, भविष्य को लेकर कई सारे प्रश्न मन में उठते हैं और न जाने कितने विचार हम बार-बार सोचा करते हैं। तो अगर ऐसा कुछ आपके मन में होता है, आपको लगता है कि सब कुछ खत्म जैसा, तो इन वीडियो को देखने के बाद आपकी परेशानियां जो है उनका हल आपको मिल सकता है। सबसे पहली बात कि हम जो विचार जो है वो आदमी एक अच्छे खासे आदमी को बीमार कर सकता है। तो पहले आप सर्जरी करें अपने विचारों की, मन में सकारात्मक विचार लाएं, पहली बेसिक पॉइंट। दूसरी बात है कि हम जो सोच रहे हैं वो ज़्यादा न सोचें, क्योंकि जितना ज़्यादा हम सोचते जाएंगे, नेगेटिव होते जाएंगे, उतना नेगेटिव हम बनते जाएंगे। क्योंकि सोच जितना ज़्यादा आप नेगेटिव थिंग सोचेंगे उतना गंभीर परिणाम हमें, हमें खुद के ऊपर दिखाई देगा। हम अपने आसपास की दुनिया को उसी तरह से समझेंगे। तो ये बात को आप बिल्कुल ध्यान में अच्छे से उतार लें। दूसरी बात है कि अगर इस दुनिया को चलाने वाली कोई शक्ति ईश्वर है तो वो आपका अहित नहीं करेगी, उस पर आपका पूर्ण यकीन होना चाहिए। तीसरी चौथी बात है कि किसी भी चीज़ की कल्पना कोरी ना करें और कोई भी चीज़ की इच्छा ना करें। जितनी इच्छा है उन्हें त्याग दें, क्योंकि इच्छाएं जो हैं वो हमें परेशान करती, इच्छाएं हमें कई बार बहुत ज़्यादा पीड़ित कर देती है, तकलीफ देती है, इसलिए इच्छाएं त्याग दें, जो है ठीक है। पांचवी बात है कि हम हमेशा गलत कदम उठाने के लिए सोचते हैं, उसको न सोचें। उस वक्त के लिए दिमाग को हटा लें उस जगह से, उस समय उस जगह से हट जाएं आप, क्योंकि गलत ख्याल जो है वो गलत ख्याल हमें गलत ही ले जाएगा। तीसरी बात, छठवीं बात है जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो है दोस्तों कि ईश्वर का स्मरण। आप ईश्वर का जप कंटिन्यू करते रहें, जो भी आपके इष्ट देव उनका नाम आप कंटिन्यू लेते रहें, ओम नमः शिवाय का जाप करें या जो भी आपके इष्ट हैं उनका जाप करते रहें। अगर इन चीज़ों को आप फॉलो करेंगे तो जीवन में सब कुछ सही होगा, आपके मन में कभी गलत ख्याल नहीं आएगा। अच्छा लगा लाइक करें। जय श्री महाकाल।